ओह, ये दरवाजा भी बंद। यही होता है इस घर के बाथरूमों के साथ सुबह सुबह सभी दरवाजे बंद। उधर वो बुढ़िया अपने सफेद बाल धोकर और सफेद कर रही है और नीरज तो बाथरूम से एस एस बी बी करके ही निकलेगा। और नम्रता अपने बाथरूम में बाथरूम सिंगर बनने की कोशिश कर रही है और यह बेचारी तो कॉलेज जाने की तैयारी में है।
ये क्या, तुम अब तक तैयार नहीं हुई?
ऑब्वियसली नहीं हुई, नाइट ड्रेस पहनकर जाऊंगी क्या मैं कॉलेज?
हाँ, इतना चिढ़ क्यों रही हो? एक सेकंड, एक सेकंड, तुम्हारी आंखें क्यों लाल है? क्या हुआ रिया, रो रही थी क्या? माँ ने डांटा?
नहीं।
तो व्हाट्स द प्रॉब्लम रिया?
क्या प्रॉब्लम हो सकती है? कुछ प्रॉब्लम नहीं है, तू जाना अपने कॉलेज।
तो चलना यार, दोनों साथ में चलते हैं कॉलेज।
मैं आज कॉलेज नहीं जा रही हूँ।
क्यों?
मेरी तबीयत ठीक नहीं है।
तो पहले बोलना था ना रिया, खामखा मेरा टाइम वेस्ट कर दिया। अब तक तो मैं कॉलेज पहुंच गया होता।
तो जाना, अभी चला जा।
तो जा रहा हूँ ना, लेकिन तुम आराम करना और दवाई ले लेना। हाँ?
दवा से थोड़े ही कुछ होने वाला है।
हमारी फुप्पी हमेशा कहा करती थी पापा जी, जब तक चाय का घूंट अंदर नहीं जाता तब तक बड़े बूढ़ों का दिन शुरू नहीं होता।
तब तो मैं चाय नहीं पीता।
The whole thing is that पापा जी की फूफी झूठ बोलेंगे, देखेंगे हम भी चाय पियेंगे।
सच्ची, ये बूढ़ा तो पांच साल मुझसे बड़ा है। अब तो मैं चाय पीऊंगा अपनी पोती के साथ बैठकर।
नहीं जी नहीं, रिया पुत्र तो दूध पिएगी।
लेकिन बीजी पहले मैं इसे कुछ खिला तो दूं।
पहले मेरे चंद सवालों का जवाब तो दे ले।
सवाल?
हाँ।
पूछे पूछे पापा जी।
वो कौन सा दिन है जिस दिन चीजें फ्राई होती हैं?
You mean fry करने वाला दिन? फ्राइडे।
गुड। और टूट किस दिन होता है?
टूट?
आ, टूट, हाँ, ट्यूशन।
ट्यूशन, टूट, तो फिर ट्यूसडे।
Very good. और वेडिंग किस दिन होती है?
वेंसडे।
और सनराइज किस दिन होता है?
संडे।
That's wrong. Sunrise तो एवरीडे होता है, संडे हो या मंडे, लेकिन आज तो संडे नहीं है। और इसी के साथ जुड़ा हुआ है मेरा आखिरी सवाल, तुम आज कॉलेज क्यों नहीं गई?
वो बस ऐसे ही नहीं गई पापा जी।
इसकी तबीयत खराब है पापा जी।
हैं? क्या हुआ इसकी तबीयत को?
बुखार चढ़ा लेता?
जी नहीं, टेम्परेचर तो नहीं है, थर्मोमीटर लगाया था मैंने।
तो फिर डॉक्टर को ले जाना।
वही तो मैं कह रही हूँ बीजी, पहले कुछ खिला तो दूं फिर ले जाऊंगी डॉक्टर के पास।
हाँ।
मुझे नहीं जाना है डॉक्टर वॉक्टर के पास।
मींस के प्यासा नॉट गोइंग कुएं के पास, तो कुआं यहाँ बुलाएंगे नो।
हाँ, हमारी फूफी हमेशा कहा करती थी कि बीमारी बढ़ने का इंतजार नहीं करना चाहिए, फौरन दवा दारू करनी चाहिए।
दारू?
दवा।
जो इस तरह छलांग लगाकर सीढ़ियां चढ़ जाए उसे दवा की क्या जरूरत?
हाँ, ये तो अच्छी भली भागती हुई ऊपर चली गई और थोड़ी देर पहले तो कह रही थी कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मैं बीमार हूँ, कॉलेज नहीं जाऊंगी।
और कॉलेज जाने का वक्त निकलते ही इसकी तबीयत ठीक हो गई।
हाँ, मतलब तबीयत खराब होने का तो बहाना है कॉलेज नहीं जाने के वास्ते।
अरे वाह, तूने तो वो बात झट समझ ली जो हमें से कोई नहीं समझा।
दो दिनों से तुसी मैंने कुछ समझाने नहीं आए ना, इस वास्ते।
The whole thing is that कि now topic change hoing from Riya baby to पापा जी की ना समझी।
मेरी ना समझी? अभी दिखाता हूं अपनी समझदारी का नमूना।
मैं क्या जी, तुसी कितने चले?
वहां
वहां कौन सा नमूना खड़ा है जिसे लैंड चले हो?
अब की ना तूने हमेशा वाली ना समझी की बात। तो चलिए, वहां एक रास्ता है जो सीधा रिया के कॉलेज जाता है। मैं उस रास्ते पर चल के पहुंचूंगा कॉलेज और पता करूंगा रिया कॉलेज क्यों नहीं जा रही।
पापा जी आप कॉलेज जाएंगे?
तू जाना चाहती है?
जी नहीं, मैं तो ये कह रही थी कि नीरज आ जाएगा तो उसी से कह देंगे ना कि जाकर पता तो लगाए कि बात क्या है।
मैनू लगता है गल कोई और है, संजीदा मामला लगता है, सोच समझ के काम लेना पुत्र। इस वास्ते तुसी घर विच बैठे रहो।
हमारी फुफ्फी हमेशा कहा करती थी कि राई का पर्वत नहीं बनाते, हो सकता है कोई बात ही ना हो। कल का एक दिन देख लेते हैं, अगर कल भी रिया बेबी कॉलेज नहीं गई
तो मैं जाऊंगा कॉलेज।
लेकिन तू आज फिर कॉलेज क्यों नहीं जाना चाहती बेटे?
मेरा दिल नहीं करता है माँ।
क्यों दिल नहीं करता तेरा? कोई रीजन तो होगा, कल भी कॉलेज नहीं गई थी तू।
नहीं माँ, कोई रीजन नहीं है।
रिया, रिया मैं जानती हूँ तू मुझसे कुछ छुपा रही है, मम्मी को नहीं बताएगी बेटे?
कुछ बताने को है ही नहीं माँ, तो क्या बताऊँ?
ओके then, तैयार हो जाओ और कॉलेज जाओ। Come on.
नहीं नहीं, मैं कॉलेज नहीं जाऊंगी।
रिया तू ना कुछ बताना चाहती है ना कॉलेज जाना चाहती है, आखिर what's the problem? Why you being so difficult Riya? मैं बीजी से ही कहती हूँ कि वो तुझे कुछ समझाए।
मैं जाऊं?
कहाँ पापा जी?
रिया के कॉलेज बात का पता लगाने।
नीरज पता लगा के आएगा, मैनू कह के गया है, भले रिया कॉलेज जाए ना जाए।
बड़ी खराब है तू, इतनी मुश्किल से मौका हाथ लगा था कॉलेज जाने का, वो भी खो दिया तेरी वजह से। भला मेरे होते हुए नीरज को ये काम सौंपने की क्या जरूरत थी?
आपके वास्ते मैंने बड़ा ही चंगा काम सोच रखा है।
वो क्या?
खूब जचेगा आपको। मेरे नाल बाजार चलो थैलियां उठान वास्ते।
ये तो अपने जैसा मुझे भी बूढ़ा बना देगी।
की क्या तुसी जी?
रास्ते में लॉलीपॉप खिलाएगी तो चलता।
चंगा जी चंगा, चलो।
पापा जी को तो बीजी हैंडल कर सकती है,
जैसे आप हैंडल कर दिए साहब जी को।
तेरे साहब जी यहाँ होते ना तो वो ही हैंडल करते अपनी बेटी को, उनसे कुछ नहीं छुपाती वो। पता नहीं कब लौटेंगे अमेरिका से।
लेकिन उनसे पहले तो नीरज बाबा लौटेंगे ना कॉलेज से, तब सब पता चल जाएगा।
कब आएगा नीरज?
रिया की सहेलियों से मुझे सब पता चल गया पापा जी कि रिया क्यों कॉलेज नहीं जा रही है और क्यों हमें कुछ बता भी नहीं रही है।
तो बता ना हमको क्यों नहीं जा रही?
उसकी क्लास में एक लड़का है पापा जी, जीतू नाम है उस उस
तू उसके लिए गाली सोच रहा है?
हाँ जी पापा जी।
लेकिन तू गाली क्यों देना चाहता है उसे?
क्योंकि वो मेरी बहन को छेड़ता है माँ, आते जाते रिया के खिलाफ फालतू रिमार्क पास करता है वो। क्लास में, क्लास के बाहर, कैंटीन में, लैब में, जहां जहां रिया जाती है वहां वहां ये पहुंच जाता है और लोगों से कहता फिरता है कि वो और रिया गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड है और वो दोनों स्टडी जा रहे हैं।
की मतलब?
मतलब तो बहुत खराब है इसका।
तभी मेरी बच्ची कॉलेज नहीं जा रही
और शर्म के मारे कुछ कह भी नहीं रही है।
But the whole thing is that पापा जी कि ऐसे लड़के को ना सबक सिखाना चाहिए।
वही तो करने वाला हूँ, ऐसा सबक सिखाऊंगा उसको कि दोबारा आंख उठाकर देखेगा भी नहीं रिया को।
की करन वाला है तू?
अपने दोस्तों के साथ मिलकर उसकी जबरदस्त पिटाई।
ना ना पुत्र, ऐसा कुछ भी मत करना तू।
क्यों ना करूं बीजी?
पुत्र इससे गल और बढ़ जाएगी।
गल तो ऑलरेडी बहुत बढ़ चुकी है बीजी।
नीरज बेटे सुन तो लो कि बीजी कह क्या रही है।
नीरज पुत्र, तू अगर उस मुंडे नु मारेगा तो सबको पता नहीं चल जाएगा कि तूने उसे क्यों मारा। जो बात आज कुछ लोगों को पता है कल सबको पता चल जाएगी। इसमें कितनी बदनामी होगी साडी रिया की, ये सोचा है तूने?
बिल्कुल नहीं सोचा है।
लोग तरह तरह की बातें करेंगे बेटे, न जाने क्या क्या कहेंगे रिया के बारे में।
साडी रिया कैसी है ये अस्सी जानते हैं, लोकां नु की पता। वो तो यही कहेंगे ना कि जरूर कोई गल सी, इसीलिए रिया के भाई ने ऐसा कदम उठाया।
रोक ले अपना उठा हुआ ये कदम, ये हल नहीं है समस्या का।
तो फिर क्या हल है इसका?
हमें चुप रहना चाहिए, कुछ नहीं करना चाहिए हमें।
तो क्या रिया बेबी को घर में बिठा के रखेंगे?
बुजदिल बनाना है क्या उसे?
नहीं पुत्र नहीं, रिया कॉलेज जाएगी और सामना करेगी इस समस्या का।
लेकिन हाउ, कैसे?
वो मैं समझाऊंगी उसे बीजी, मैं उसे समझाऊंगी कि उसने करना क्या है।
हाँ पुत्र, आँख की शर्म रख के उस लड़की ने हमें कुछ नहीं बताया, तू भी उसे अकेले में समझाना पुत्र।
हाँ जी बीजी।
अब तू भी अकेला जाकर बैठ जा नलके के नीचे, तेरा गुस्सा ठंडा हो जाएगा। मेरा आजमाया हुआ फार्मूला है ये।
हाय बेटे, क्या कर रही है तू?
Comics, Tom and Jerry.
ओह, वो बिल्ली चूहे वाली। Hey, I really love this चूहा। जेरी नाम है ना इसका। He's so cute. लेकिन रियल लाइफ में चूहे ऐसे नहीं होते हैं।
बिल्लियाँ भी तो ऐसी नहीं होती है ना माँ?
हाँ, लेकिन बिल्लियाँ तो हम फिर भी घर में पालते हैं ना, लाइक अ पेट। लेकिन चूहे, you know रिया, मुझे याद है जब मैं छोटी सी थी ना, हमारे घर में एक चूहा घुस आया था और इतना परेशान किया था उसने, हमें तंग करके रखा था।
क्या किया उसने?
रिया, दिन भर वो यहाँ से वहाँ, वहाँ से यहाँ भागता रहता था, जैसे उसके बाप का घर हो, और मासी जी उसके पीछे पीछे, कभी डंडा लेकर कभी चप्पल लेकर, जो हाथ में आए वो लेकर उसके पीछे पीछे भागती रहती थी। लेकिन वो हर बार मासी जी से बचकर निकलता था। एंड then suddenly वो उनके सामने ऐसे टपक जाता था और ऐसे देखता था उन्हें जैसे उन्हें चिढ़ा रहा हो। <laughs> और मासी जी भी तो बहुत चिढ़ती थी उससे। मासी जी जितना चिढ़ती थी वो उन्हें और चिढ़ाता था, उसके लिए तो बस खेल बन गया था। लेकिन मासी जी तो घर छोड़कर निकल जाने के लिए तैयार हो गई थी।
फिर?
फिर क्या, मैंने मासी जी को एक आइडिया दिया। मैंने उनसे कहा, मासी जी just totally you know ignore the चूहा।
इग्नोर?
हाँ, उसे देखकर अनदेखा कर दो, रिएक्ट ही ना करो उसकी किसी हरकत पर। अगर वो तुम्हारे सामने आकर खड़ा हो जाए तो तुम उस तरफ चले जाओ, अगर वो तुम्हें चिढ़ाने लगे तो तुम मुंह मोड़ लो। बस ऐसे बिहेव करो जैसे वो है ही नहीं। That he that he just doesn't exist, you know.
लेकिन अगर वो कपड़े कुतरे तो?
तो कपड़े अपनी अलमारी में बंद कर दो,
और अगर खाने में मुंह डाले तो?
ढक कर रखो खाना, अपनी हर चीज संभाल कर रखो, उसे कोई मौका ही ना दो।
रिया, मासी जी ने बिल्कुल ऐसा ही किया था। फिर पता है क्या हुआ?
वो चूहा चला गया, बोर होकर चला गया, तंग आ गया होगा मासी जी से।
करेक्ट। हाँ, मासी जी ने चिढ़ना तो बहुत पहले छोड़ दिया था।
और जो चिढ़ता नहीं है उसे चिढ़ाने में क्या मजा?
कोई मजा नहीं होता बेटे, इसलिए वो जिस रास्ते आया था उसी रास्ते वापस चला गया, फिर मुड़कर कभी नहीं आया।
कभी नहीं।
हम्म, क्योंकि वो समझ जो गया था कि उसकी हमारी जिंदगी में कोई अहमियत ही नहीं है। तू भी ये बात समझ ले बेटे, जिसे जितनी अहमियत, जितनी इंपॉर्टेंस दोगी उतनी इंपॉर्टेंस वो लेगा। उसूल बना लो इसे अपनी जिंदगी का, फिर देखना तुम्हारी जिंदगी में भी कोई चूहा नहीं आएगा तुम्हें तंग करने के लिए। समझी मेरी बिल्ली?
म्याऊं। <laughs> मैं कल कॉलेज जाऊंगी माँ।
चल शोभा नाश्ता लगा, बच्चे अभी कॉलेज से आते ही होंगे भूख भूख करते हुए।
भूख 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 भूख।
मैं क्या जी, तुसी तो नाश्ता कर चुके हो।
ओहो, मैं पेट की भूख की बात नहीं कर रहा, मुझे तो ये जानने की भूख लगी है कि रिया का कॉलेज में दिन कैसे गुजरा।
सवेरे कॉलेज जाते वक्त तो बड़ी खुश लग रही थी।
कितना आत्मविश्वास आ गया उसमें बीजी।
हमारी फूफी हमेशा कहा करती थी कि आत्मविश्वास से बड़ी कोई शक्ति नहीं। देख लेना, जिस तरह रिया बीबी हंसते हंसते गई थी उसी तरह हंसते हंसते वापस भी आएगी।
हाय रिया, बेटा क्या हुआ?
पुत्र रो क्यों रही है?
लगता कोई और गड़बड़ हो गई है।
मैं जाके देखती हूँ। रिया, जैसा मैंने समझाया था, रिया ने आज उस लड़के को इग्नोर किया, लेकिन वो दिन भर उसे छेड़ता रहा,
फिर फिर की होया?
बड़ा ढीठ है वो,
नाम ले लेकर पुकारता रहा, और जब रिया ने जवाब नहीं दिया तो सीधे जाकर उसका हाथ पकड़ लिया।
हाय रब्बा,
और बीजी वो भी सबके सामने कैंटीन में। और उसकी हिम्मत तो देखिए, रिया से जाके बोला कि आई।
आ, बस बस पुत्र, हम समझ गए जो तू कहना चाहती है।
मेरी बच्ची तो रोए जा रही है पापा जी, कहती है फिर कभी कॉलेज नहीं जाएगी।
वो कॉलेज जाएगी पुत्र, जरूर जाएगी। तूने जो समझाना था समझा लिया, अब मैं समझाऊंगा उसे।
लेकिन तुसी इस तरह दी गल कैसे करोगे पोती दे नाल?
मैं बड़ा मॉडर्न दादा हूं किरण, लेटेस्ट मॉडल का हूं मैं। मेरी जो भी गल होगी उस लड़के से बढ़कर होगी।
लेकिन तुसी करन की वाले हो?
उसे गोद में बिठाकर लॉलीपॉप तो खिलाऊंगा नहीं, उसे तो बेइज्जती की कड़वी मिर्ची खानी पड़ेगी, और वो भी रिया के हाथ से।
मैं क्या जी, कोई ऐसी वैसी गल ना कर बैठना।
गल ऐसी हो या वैसी, करनी तो पड़ेगी। लेकिन अब सोचना यह है कि करना क्या है जिससे वो उल्लू का पट्ठा जीतू किसी को मुंह दिखाने के काबिल ना रहे।
पापा जी?
कुछ फर्क नहीं है ना मुझ में और उस गधे उल्लू के पट्ठे जीतू में।
ज, जीतू?
हाँ, वही जो तुझे कॉलेज में छेड़ता है, गलती करता है वो, और सजा भुगती है तू। देख पुत्र, ना तो तू अपनी बीजी के जमाने की कुड़ी है और ना ही मैं तेरे पापा के जमाने का मुंडा। मैं तो आज के जमाने का हूं, और आज का जमाना ये कहता है कि दादा पोती में भी दोस्ती हो सकती है। भूल जा कि मैं तेरा दादा हूं, मान ले कि मैं तेरा फ्रेंड हूं। फ्रेंड नहीं नहीं, सहेली हूं, सहेली। अब हम दोनों सहेलियां मिलकर सोचें कि करना क्या है।
क्या करना है पापा जी?
मैंने तो सोच लिया क्या करना है, अब तुझे थोड़ी सी रिहर्सल की जरूरत है।
रिहर्सल?
हाँ, ये ले डायलॉग और याद कर ले।
हाय जीतू बाबा, बच्चू चॉकलेट खाओगे? ये सब क्या है पापा जी?
आगे पढ़ पुत्र, आगे सब समझ में आ जाएगा।
आज ना मैं तुम्हें अपने बॉयफ्रेंड से मिलाना चाहती हूँ। Riya, you have a boyfriend?
आगे भी तो पढ़िए ना माँ।
अपनी मम्मी को फोन करके कह दो कि तुम्हें देर होने वाली है, क्योंकि अगर तुम एक अच्छे बच्चे की तरह बिहेव करोगे तो मैं अपने बॉयफ्रेंड से कहूंगी कि वो तुम्हें ड्राइव पर ले जाए। उसके पास इम्पोर्टेड गाड़ी है, साइकिल पर नहीं आता वो तुम जैसे बच्चों की तरह। वो तो बहुत मैच्योर्ड है, तभी तो मुझे वो इतना पसंद है। तुम्हारे जैसे बचकाने लड़के तो मुझे अच्छे ही नहीं लगते। तुम मेरा हाथ क्या पकड़ोगे? तुम लॉलीपॉप पकड़ो, लॉलीपॉप, और उसे चाटते हुए सीटी बजाओ, सीटी। बीजी।
है की लिख दिता कुड़ी नू?
क्यों, मेरी लिखावट पढ़ी नहीं जा रही क्या?
पढ़ी तो जा रही है पर समझ नहीं आ रही। ऐसा सिखाते अपनी पोती को?
मैं तो अपनी पोती को यह सिखा रहा हूं कि ईंट का जवाब पत्थर से कैसे दिया जाता है। दुश्मन को बता दो कि हमारे पास परमाणु हथियार है, तभी तो वो मैदान छोड़कर भागेगा।
लेकिन पापा जी, रिया तो मतलब तक नहीं जानती इन सब बातों का।
इसे मतलब जानने की जरूरत नहीं है पुत्र। तेरी बीजी कितनी ऐसी बातें करती है जिसका मतलब उसे पता नहीं होता, लेकिन हर बात मनवा लेती है।
मेरी बात माननी है तो ये चिट्ठी को फाड़ के फेंक दो।
नहीं नहीं नहीं, इसे फाड़ना मत। रात भर बाथरूम में बैठकर लिखा ये drama. इसे फाड़ दिया तो रिया ये जंग जीतेगी कैसे? ये जंग जीतनी रिया के लिए बहुत जरूरी है, तभी तो जिंदगी भर हर जंग जीतने का हौसला रखेगी। अगर आज हार गई तो जिंदगी भर हारती रहेगी, हारती रहेगी, हारती रहेगी। हैं? स्टेज पर होता तो लोग मेरी वाह वाह करते और तालियां बजाते, लेकिन यहां तो कोई कदरदान नहीं है।
मैं कदर करती हूँ आपके डायलॉग्स की पापा जी।
रिया?
हाँ माँ, पापा जी ठीक कह रहे हैं, मुझे मेरी जंग लड़नी होगी, वरना मैं कुछ नहीं कर सकूंगी लाइफ में।
शाबाश पुत्र, अब तू जा कॉलेज और मैं राजू को सूरज का सूट पहना कर ले आऊंगा।
वो किस लिए पापा जी?
वो पुत्र, इस ड्रामे का क्लाइमेक्स होगा ना, और क्लाइमेक्स में आएगा तेरा हीरो। बस राजू अपनी मोटर लेकर आ जाएगा।
उसकी कोई ज़रूरत नहीं है पापा जी, मैं समझ गई हूँ कि मुझे क्या करना है। आपने तो मेरी आंखें खोल दी पापा जी। मैं जान गई हूँ कि ज़िंदगी में अगर मुझे आगे बढ़ना है तो पहले खुद अपने पैरों पर खड़ा रहना होगा। माँ, मैं कॉलेज जा रही हूँ जीतू से मिलने।
है? ये तो ओवर कॉन्फिडेंस हो गई है।
सब आपकी वजह से।
पता नहीं क्या कर बैठेगी ये।
हाय पुप्पी।
हाय हाय, तुम्हारी तो काया ही पलट गई रिया बेबी।
आज तो बहुत कुछ पलट गया है पुप्पी।
Means the whole thing is that कि आप जीत जाएंगे।
Of course.
<laughs> तुमने वैसा ही किया ना जैसा मैंने कहा था।
तो फिर किया क्या तूने?
बताती हूँ बताती हूँ, पहले जीतू से तो मिल लो। जीतू, कम इन जीतू।
रिया, क्या यही है वो मुंडा?
हाँ यही है।
ये तो पालतू लगता है।
पापा जी अभी मेरा दोस्त है। क्यों जीतू?
ऑफ कोर्स रिया, और जो तुमने आज मेरे साथ किया है वो एक दोस्त ही तो कर सकता है।
क्या किया है इसने?
जी वो रिया तुम ही बताओ ना।
पापा जी, आज सुबह जब मैं कॉलेज पहुंची ना तो गेट पर हमेशा की तरह ये उल्लू मुझे छेड़ने के लिए खड़ा था,
और ये हमेशा की तरह मुझे देखकर डर गई थी,
लेकिन फिर भी तुम मेरी तरफ आगे बढ़े।
और फिर टन टन टन, मेरी छोटी बहन भाग कर आ गई।
वो कहां से आ गई?
पापा जी, वो भी तो पास वाले जूनियर कॉलेज में पढ़ती है ना, नीरज के साथ।
फिर फिर क्या हुआ?
इसकी बहन बेचारी रो रही थी क्योंकि उसके साथ भी आज कॉलेज में वही हुआ जो जीतू रोज मेरे साथ कर रहा था। उसे भी किसी लड़के ने छेड़ा।
हाय रब्बा, तुम्हारे कॉलेज में छेड़ने की बीमारी फैली हुई है क्या?
यही तो मुझसे बर्दाश्त नहीं हुआ ना बीजी। अचानक मेरी आंखों के सामने मेरे पिछले चंद दिनों की तस्वीरें आकर खड़ी हो गई। जीतू मुझे छेड़ रहा है, कोई मेरी मदद नहीं कर रहा है, उल्टा सब हंस रहे हैं मुझ पर, और मैं मैं अकेली ही खड़ी हूँ अपने आंसू रोके हुए। जीतू की बहन के साथ पूरी हमदर्दी हो गई मुझे उस एक मोमेंट में। मैं अपनी बुजदिली भूल गई और न जाने कहाँ से मुझमें हिम्मत आ गई। मैं गई उसके साथ उसके कॉलेज, पकड़ा उस लड़के को और लगाए दो तमाचे उसके मुंह पर।
<laughs> वेरी स्ट्रॉन्ग गर्ल। इतना ही नहीं बल्कि तुमने बहुत कुछ कहा भी था, एक एक शब्द याद है मुझे। लड़की को छेड़ते हो, शर्म नहीं आती है क्या? कॉलेज में तुम इसी के लिए आते हो? ये लड़की किसी की बहन है, तुम्हारी भी कोई बहन होगी। अगर तुम्हारी बहन को कोई लड़का छेड़े तो तुम्हें कैसे लगेगा? ये सब मैंने सुना और
और तेरी आंखें खुल गईं।
हाँ जी पापा जी, वो लड़का तो वहां से सॉरी बोल के निकल गया, लेकिन जीतू ने वही मेरे पैर पकड़ लिए।
<laughs> मुझे मेरी गलती का एहसास जो हो गया था। अब आइंदा ना तो मैं किसी लड़की को छेड़ूंगा और ना ही किसी को छेड़ने दूंगा।
Wow, I don't believe this.
इसीलिए तो मैं जीतू को यहाँ लाई हूँ, क्योंकि मैं जानती थी कि आज जो हुआ उस पर कोई विश्वास नहीं करेगा। मुझे खुद विश्वास नहीं हो रहा है अब तक।
हमारी फुफ्फी हमेशा कहा करती थी कि विश्वास कानों सुनी पर नहीं, आंखों देखी पर होता है। हमें तो विश्वास हो गया।
पुत्रा बैठ, चाय वाय पिएगा कुछ?
इसका मतलब है इसे भी विश्वास हो गया है। फिर मुझे तो करना ही पड़ेगा ना।
<laughs> अब मैं चलता हूँ। See you in college Riya. Bye.
मैं तो ये सोच रही हूँ कि वो लड़का कौन है जिसे थप्पड़ पड़े।
हाँ। वो अभी मिलाती हूँ उसे। लड़के।